Hello friends, welcome to Pixelworld Designing. आज की क्लास में हम brush tool का यूज देखेंगे। इस टूल का शॉर्टकट होता है बी। अगर आप किसी दूसरे टूल में हैं, जैसे ही आप बी प्रेस करेंगे आपका brush tool एक्टिव हो जाता है। इस टूल का यूज किसी भी ऑब्जेक्ट को पेंट करने के लिए या डिजिटल पेंटिंग के लिए किया जाता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जब आप डिजिटल पेंटिंग करें तो ही आप brush tool का यूज करें। आप किसी ऑब्जेक्ट में कलर को मिक्स करने के लिए भी आप brush tool का यूज अच्छी तरह से कर सकते हैं। इस टूल का यूज समझने से पहले मैं आपको कुछ और बताता हूँ जिससे आप brush tool को अच्छी तरह से रिलेट कर पाएंगे। आपने किसी पेंटर को पेंट करते हुए ज़रूर देखा होगा, जब वो कोई अच्छी सी पेंटिंग बनाता है तो आपने देखा होगा कि उसके पास डिफरेंट टाइप के ब्रश होते हैं और उसके हाथ में कलर पैलेट होता है और उस कलर पैलेट में उसके पास अलग-अलग टाइप के कलर होते हैं जिससे वो पेंटिंग करता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो जब पेंटिंग करता है तो वो एक छोटे से ब्रश का ही यूज करे या बड़े से ब्रश का यूज करे। वो कहीं पे छोटे ब्रश का यूज करता है और कहीं पे उसकी ज़रूरत के हिसाब से बड़े ब्रश का यूज करता है। उसी टाइप से वो कलर पैलेट से कलर को पिक करता है और पेंटिंग करता जाता है, क्योंकि उसके पास डिफरेंट टाइप के कलर होते हैं। उसी टाइप से आपका फोटोशॉप भी है, आपके पास यहाँ पे डिफरेंट टाइप के कलर हैं और समझ लीजिए कि बिल्कुल कलर पैलेट की तरह एक कलर दिया हुआ है। इसमें से आप डिफरेंट टाइप के कलर यूज कर सकते हैं जो आप चाहते हैं पेंटिंग के लिए और उससे पेंटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये फोरग्राउंड कलर है। यहाँ पे आप जो भी कलर सेट करेंगे वही कलर आपके ब्रश से निकलेगा। कहने का मतलब ये है कि जो भी कलर आप यहाँ पे भरेंगे आपके ब्रश से वही कलर निकलेगा। तो ये एक सर्कल दिख रहा होगा आपको। मैं एक दूसरी इमेज पे ले चलता हूँ जहाँ से ये सर्कल आपको अच्छी तरह से दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे ये सर्कल दिख रहा है आपको। इस सर्कल को आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से छोटा और बड़ा कर सकते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट से छोटा और बड़ा होता है, लेफ्ट स्क्वायर ब्रैकेट से छोटा होता है और राइट स्क्वायर ब्रैकेट से बड़ा होता है। उसी तरह से और भी ऑप्शन आपके पास है फोटोशॉप में जिससे आप इस ब्रश के साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। ये जो सर्कल दिख रहा है ये ब्रश का साइज होता है। अब जब आप पेंटिंग करना स्टार्ट करेंगे तो भी जितना भी बड़ा आपका ब्रश रहेगा उतना ही आपका पेंट निकलेगा उससे। तो ये दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ इसको इंक्रीज करने का। आप सिंपल एल्ट बटन को होल्ड कीजिए और माउस का राइट बटन को क्लिक कीजिए। ये देखिए आपको एक कलर दिख रहा है सर्कल के अंदर। इसको आप लेफ्ट राइट करेंगे तो ये बड़ा और छोटा होगा और ऊपर नीचे करेंगे, अप डाउन करेंगे, ये देखिए इसकी हार्डनेस कम और ज़्यादा हो रही है। इसी टाइप से एक तीसरा ऑप्शन भी है। आप सिंपल राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखेंगे कि एक साइज का ऑप्शन दिख रहा है और हार्डनेस का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ साइज पे आप जो भी साइज रखेंगे उस टाइप से आपका ब्रश का साइज इंक्रीज हो जाएगा। बिल्कुल उसी टाइप से हार्डनेस भी है। अगर आप इसकी हंड्रेड परसेंट रखेंगे तो ब्रश आपका बिल्कुल हार्ड रहेगा और अगर फिफ्टी परसेंट रख देंगे तो वो स्मूथ हो जाएगा। लेकिन फोटोशॉप में आपको हार्डनेस और स्मूथ के अलग अलग ऑप्शन हैं। ये जैसे ये हार्ड ब्रश है, इसकी बाय डिफॉल्ट हंड्रेड परसेंट रहती है हार्डनेस, और सॉफ्ट ब्रश में मैं क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि इसकी हार्डनेस जीरो परसेंट हो जाती है। यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के ब्रश दिख रहे हैं जिसका आप यूज कर सकते हैं अपनी पेंटिंग पे, जो भी आप पेंट करना चाहते हैं।
लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि कुछ ब्रश इसमें ऐसे भी होते हैं जो कि फोटोशॉप में अच्छी तरह से नहीं चलते हैं आपके माउस से। उसके लिए कुछ एक्सटर्नल डिवाइस भी आती हैं, उसको आप कनेक्ट करके अच्छी तरह से सभी ब्रश का यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको ब्रश का यूज करके दिखाता हूँ कि ब्रश काम कैसे करता है। यहाँ पे देखेंगे कि ये सर्कल बड़ा दिख रहा है, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ। अभी मैंने हार्ड ब्रश यूज किया हुआ है, सेलेक्ट किया हुआ है, सॉरी अभी मैं इसकी फ्लो को हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, इसके हंड्रेड परसेंट कर दिया और अब मैं स्टार्ट करता हूँ बनाना। ये देखिए, ये मैंने हार्ड ब्रश यूज किया है तो आप देखेंगे कि बिल्कुल हार्ड चल रहा है ये। उसी टाइप से मैं एक सॉफ्ट ब्रश आपके लिए यूज करता हूँ। ये देखिए, इसमें क्या होता है कि इसके कॉर्नर बिल्कुल स्मूथ होते हैं। और इसी टाइप से बहुत सारे ब्रशेस आपको दिए हुए हैं, डिफरेंट टाइप के ब्रश आप देख सकते हैं यूज करके। ये देखिए, यहाँ पे आप सभी ब्रशेस को यूज करके देख सकते हैं, जो आपकी ज़रूरत है उसके हिसाब से आप यूज कर सकते हैं अपनी पेंटिंग के लिए। या कुछ और भी ब्रशेस हैं नीचे, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं नीचे जाता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कुछ ग्राफ के दिख रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पे कुछ अलग अलग टाइप के ब्रशेस दिए हुए हैं। ये देखिए, आप इन ब्रश को जितना यूज करेंगे आपको समझ में आएगा कि कौन सा ब्रश कहाँ पे है। ये देखिए, डिफरेंट टाइप के ब्रशेस हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आइकन दिख रहा है, इसमें आपके बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं ब्रश से रिलेटेड। तो इसमें से आप या तो चाहते हैं कि यहाँ पे जो आपका थंबनेल दिख रहे हैं, ये ब्रशेस के प्रीव्यू दिख रहे हैं, जो आप इनकी डिज़ाइन को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप सिर्फ अभी टेक्स्ट देखना चाहते हैं तो मैं जैसे टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सिर्फ आपको टेक्स्ट दिख रहा है ब्रश का, कि क्या नाम था ब्रश का। उसी टाइप से बिल्कुल स्मॉल थंबनेल पे दिखने लगा यहाँ से। अब यहाँ पे लार्ज थंबनेल दिखने लगेगा, स्मॉल लिस्ट दिखेगी। ये अच्छा है क्योंकि यहाँ पे आपको थंबनेल भी दिख रहा है और उसका नाम भी दिख रहा है। उसके बाद लार्ज लिस्ट, ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा इस थंबनेल दिख रहा है और उसकी लिस्ट दिख रही है, नाम क्या है उस ब्रश का। तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट स्टॉक में थंबनेल पे क्लिक करके रखता हूँ क्योंकि कौन सा ब्रश किस टाइप से वर्क करने वाला है वो थोड़ा सा प्रीव्यू दिख जाता है यहाँ पे। यहाँ पे इतने सारे ब्रश मैंने लोड करके रखे हुए हैं। उसी टाइप से आपको यहाँ पे बहुत सारे ब्रश दिख रहे हैं। आप ब्रश को रीसेट कर सकते हैं, लोड कर सकते हैं। लोड करने से क्या मतलब है कि अगर आपने कोई इंटरनेट पे ब्रश डाउनलोड किया हुआ है तो यहाँ पे उसकी फाइल आ जाएगी, वहाँ से आप इसको आसानी से लोड कर सकते हैं। और वो फोटोशॉप में बिल्कुल ब्रश के बिल्कुल नीचे में आपको यहाँ पे दिखने लगेगा, जो भी आप ब्रश यूज करेंगे, लोड करेंगे, और उसका आप अच्छी तरह से यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देखेंगे आप तो शेप ब्रश है, रिप्लेस ब्रश है और उसी टाइप से कुछ फोटोशॉप के प्री डिफाइंड ब्रशेस यहाँ पे दिए हुए हैं। अभी मैंने सारे लोड किए हुए हैं। जैसे ही मैं किसी में क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि रिप्लेस करंट ब्रशेस का वो बोल रहा है, जिसको मैं अभी कैंसिल कर देता हूँ। लेकिन आप यूज कर सकते हैं, उसको ओके कर सकते हैं। लेकिन मैं चलिए दिखाई देता हूँ आपको। जैसे मैंने ये किया, ओके किया मैंने, अभी नीचे कौन सा ब्रश दिख रहा है ये मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे अभी इस टाइप का ब्रश दिख रहा है, लेकिन जैसे ही मैं इसको बेसिक को करता हूँ, अपेंड करता हूँ, तो आप देखेंगे कि नीचे ब्रश ऐड हो जाएगा। ये देखिए, ये नीचे कुछ ब्रशेस ऐड हो गए हैं। पिछली बार जो मैंने दिखाया तो कोई दूसरा कलर था, ये शायद ब्रश था। अब ये नीचे इतने ब्रश ऐड हो चुके हैं। तो इन ब्रश का यूज कर सकते हैं आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से, जैसा चाहें। एक चीज़ और बतानी थी आपको, मैं मिस कर गया था। मैं एक हार्ड ब्रश यूज करता हूँ। मैं एक हार्ड ब्रश सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा करता हूँ। जैसे आप कोई भी ब्रश यूज करते हैं तो आप जब करते हैं तो थोड़ी सी तिरछा हो जाता है ये। तो इसके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन फोटोशॉप में है। एक जगह आप क्लिक कीजिए और शिफ्ट बटन को होल्ड कीजिए और जैसे ही आप दूसरी जगह क्लिक करते जाएंगे वो बिल्कुल सीधा लाइन बनती जाएगी। तो ये बहुत अच्छा फोटोशॉप का ऑप्शन है। आप शिफ्ट बटन को सिंपल होल्ड करके रखिए और जहाँ पे भी आपको क्लिक करना है आप क्लिक करते जाइए, आपका ब्रश वहाँ पे पहुँचता जाएगा। तो इसका भी यूज आपको समझ में आ गया होगा। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, कंट्रोल एल्ट और जेड, फिर मैं पीछे जाता जाता हूँ। ये देखिए। और एक चीज़ और आपने देखी होगी कि कभी-कभी ऐसा होता है कि ये जैसे सर्कल दिख रहा है और सर्कल नहीं दिखता है, यहाँ पे आपका प्लस का आइकॉन दिखने लगता है। इसका ये होता है कि कैप्स लॉक अगर आपका ऑन है तो यहाँ पे एक प्लस का आइकन दिखने लगता है, लेकिन पेंट तब भी होता है, पेंट फिर भी होगा अगर प्लस का आइकन दिख रहा है, लेकिन ये साइज नहीं दिखता है कि मेरे ब्रश का क्या साइज है। तो उसके लिए आप कैप्स लॉक को ऑफ कर दीजिए और उसके बाद ये आपको दिखने लगेगा। तो मैं कंट्रोल एल्ट जेड करता हूँ। अब मैं ब्रश के ऊपर टॉप में कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, उनका यूज आपको अच्छी तरह से समझाता हूँ। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि वही जो प्रॉपर्टी सारी दिख रही हैं जो अभी मैंने राइट क्लिक करके आपको दिखाई थी, सभी का यूज मैंने आपको बता दिया है। इसको रहने देते हैं। और ये एक ऑप्शन है टॉगल द ब्रश पैनल, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जो आपका ब्रश सेलेक्ट रहेगा उससे रिलेटेड प्रॉपर्टी आपको यहाँ पे शो होगी। तो इसमें तो यहाँ से भी आप इसकी साइज को छोटा और बड़ा कर सकते हैं, ब्रश की साइज़ को इंक्रीज कर सकते हैं और कम कर सकते हैं, इसकी हार्डनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन एक ऑप्शन यहाँ पे और अच्छा है आपके लिए, जैसे मैं इसको अगर एक परसेंट करता हूँ तो अब मैं ब्रश यूज करता हूँ तो आप देखेंगे कि ये बिल्कुल सीधी जा रही है, अभी बिल्कुल स्पेस नहीं है। जैसे मैं स्पेस बढ़ाता हूँ, ब्रश को थोड़ा सा छोटा करता हूँ मैं, तो यहाँ पे देखेंगे तो ये थोड़ा सा स्पेस लेके आ गया। इसकी मैं स्पेसिंग और बढ़ाता हूँ, ये देखिए ये अब स्पेस होता जा रहा है। तो ये सभी ब्रश में ऑप्शन नहीं रहेगा, आपके ब्रश के, के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा, यहाँ पे सभी ब्रशेस का ऑप्शन आपको अलग-अलग रहेगा। स्पेसिंग का ऑप्शन आपको सभी में नहीं मिलेगा, ये ज़रूरी नहीं है कि ये सारे ऑप्शन आपको सभी ब्रश में मिले। ये ब्रश के टाइप के हिसाब से ये ऑप्शन आपके चेंज होते रहेंगे। किसी में ये ऑप्शन आपको मिलेंगे, किसी में दूसरे ऑप्शन भी मिल सकते हैं, किसी में ये ऑप्शन काम नहीं करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो आपको मैं बता देता हूँ, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं कंट्रोल एल्ट जेड करता हूँ और फिर से पीछे जाता हूँ। यहाँ पे आपको मोड का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे आप मोड देखेंगे तो आपको नॉर्मल, डिजॉल्व, बिहाइंड, क्लियर, दो तीन मैं ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ मोड के। इसको मैं अभी क्लोज करता हूँ यहाँ से।
यहाँ पे आप देखेंगे तो मैंने एक न्यू लेयर पहले से बना के रखी हुई है और इस पर वर्क करना मैं स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ नॉर्मल मोड में आप देखेंगे कि सेट है, तो मैं इसमें ब्रश चलाता हूँ। आप देखेंगे कि ये कलर आया और दूसरी बार मैं क्या करता हूँ कि इसको डिजॉल्व कर लेता हूँ और एक दूसरा कलर सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से और पेंट करता हूँ। तो आप देखेंगे कि ये कॉर्नर जो है बिल्कुल फटे फटे से दिख रहे हैं डिजॉल्व में, जबकि नॉर्मल में बिल्कुल स्मूथ दिख रहे थे। अब मैं तीसरा मोड सेलेक्ट करता हूँ बिहाइंड। इसमें देखेंगे आप क्या होगा कि कलर मैं दूसरा सेलेक्ट कर लेता हूँ, ब्लू कर लेता हूँ कलर यहाँ से, और इस पर मैं ब्रश चलाऊँगा। तो आप देखेंगे कि ये जो दो मैंने पहले पेंट किया होता, दो ब्रश चलाए हुए थे नॉर्मल और डिजॉल्व में, उसके नीचे ये कलर चल रहा है, ये ब्रश चल रहा है। तो इसका मतलब है बिहाइंड, बिहाइंड मतलब नीचे चल रहा है उसके। और तीसरा मैं चलाता हूँ क्लियर, तो ये जो भी आपने वर्क किया है तीनों, ये पूरा क्लियर हो जाएगा इससे। और इसमें बहुत सारे ऑप्शन अभी भी आपको दिख रहे हैं, डार्कन, मल्टीप्लाई, इसका आप यूज करके देख सकते हैं। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी इन चीज़ों को आप समझ पाएंगे। तो आप मैं तीसरे ऑप्शन में आपको चलता हूँ, यहाँ पे ओपेसिटी है और फ्लो है। तो मैं ओपेसिटी आपको समझाता हूँ। उसके लिए मैंने एक दूसरी इमेज डाउनलोड करके रखी हुई है, इस पर मैं आपको ओपेसिटी समझाऊंगी, इसमें आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो मैं एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ अच्छा सा, ये रेड ऑरेंज टाइप का कलर मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पर मैं ब्रश चलाता हूँ, थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ इसको। ये देखिए अभी ये बिल्कुल ओपेसिटी इसकी कम नहीं है, बिल्कुल हार्ड ब्रश है। तो पीछे जो इमेज थी वो बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। इसको जब मैं अब फिफ्टी परसेंट कर देता हूँ, अभी एट्टी परसेंट करता हूँ एक बार, तो आप देखेंगे कि थोड़ा सा पीछे की इमेज अब आपको दिख रही है। इसका मतलब ये हुई है कि ये जो ब्रश है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट है, एट्टी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट आपको पीछे की चीज़ें अब दिख रही हैं आपको। इसको अगर मैं फिफ्टी परसेंट करता हूँ तो आप देखेंगे कि ये ब्रश और ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। ये देखिए इस बार आपको ज़्यादा चीज़ें दिख रही हैं, पीछे की इमेज आपको ज़्यादा दिख रही है। इसको मैं अब एक बार ट्वेंटी परसेंट करके आपको दिखाता हूँ, जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छी तरह समझ में आ जाए। इसकी ब्रश को मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। ये देखिए अब बहुत अच्छी तरह से दिख रही है पीछे की इमेज आपको। तो ओपेसिटी का मतलब यही है कि आप जितनी ओपेसिटी कम करते जाएंगे उतना आपका ब्रश ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। इसको मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। अब अब मैं आपको फ्लो समझाता हूँ। उसके लिए मैं करता हूँ कंट्रोल एल्ट जेड करता हूँ। अब मैं आपको फ्लो समझाता हूँ। फ्लो भी बिल्कुल उसी टाइप से वर्क करता है। फ्लो यूज करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। जैसे आपने एसी का यूज किया होगा तो उसमें अगर आपने सिक्सटीन परसेंट में रखा होगा तो आप देखेंगे कि वो बहुत ज़्यादा कूलिंग करता है, और अगर आप उसको ट्वेंटी परसेंट में रखेंगे तो वो थोड़ा सा कम कूलिंग करेगा, ट्वेंटी फोर परसेंट में रखेंगे तो और कम कूलिंग कर लेगा। मतलब ऐसा होता है कि वो जो उसका ठंडापन होता है, जो कूलिंग होती है वो कम निकलती है एसी से। बिल्कुल इसी टाइप से ये brush tool में होता है कि जितनी आप इसका फ्लो कम करते जाएंगे आपके ब्रश से पेंट कम निकलेगा। तो जैसे मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ, फ्लो हंड्रेड परसेंट है इसका भी। मैंने ये देखिए ये बिल्कुल भी एकदम हार्ड ब्रश अभी दिख रहा है। इसको मैं कर देता हूँ एट्टी परसेंट, तो इसमें थोड़ा ब्रश से पेंट निकलना कम हो जाएगा। एट्टी परसेंट किया मैंने, अब आप देखेंगे तो इसके कॉर्नर में पेंट कम निकल रहा है, थोड़ा सा ये स्मूथ टाइप का हो रहा है। उसी टाइप से जब मैं इसको फिफ्टी परसेंट करता हूँ, ये देखिए और भी कम पेंट निकल रहा है, पीछे की चीज़ें आपको दिख रही हैं, लेकिन ये ओपेसिटी नहीं होती है। ये ओपेसिटी और फ्लो में यही डिफरेंट है कि ओपेसिटी में ट्रांसपेरेंट होता है आपका ब्रश और फ्लो में क्या होता है कि पेंट कम निकलता है आपके ब्रश से। अगर इसको मैं ट्वेंटी परसेंट करता हूँ तो आप देखेंगे कि ब्रश का फ्लो और कम हो गया, मतलब ब्रश अब और भी कम पेंट आपको निकाल रहा है आपकी इमेज के लिए, पेंटिंग के लिए। तो इसी टाइप से आपको ओपेसिटी और फ्लो का भी यूज समझ में आ गया होगा। एक चीज़ मैं और आपको बताता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हैं कि कोई दूसरा ब्रश यूज करना चाहते हैं, आप कोई ब्रश आप अपलोड करना चाहते हैं डाउनलोड करके, तो उसके लिए मैंने एक फ़ोटो डाउनलोड की है। ये वॉलीबॉल की एक फ़ोटो है। इसको आप सिंपल एडिट में जाइए और यहाँ से डिफाइन ब्रश प्रेजेंट, इसमें आप क्लिक करेंगे तो ये आपको नाम पूछेगा कि ब्रश का आप क्या नाम रखना चाहते हैं। अभी मैं चेंज नहीं करना चाहता इसलिए ओके कर देता हूँ। अब मैं जैसे इसमें ब्रश में जाके ये देखिए उसका मैं एक दूसरी फ़ोटो पे ले चलता हूँ, आपको यहाँ पे ले चलता हूँ। ये देखेंगे आप यहाँ से राइट क्लिक करके तो ये आपका ब्रश दिख रहा है, ये वॉलीबॉल वाला। यहाँ पे आपका थंबनेल दिख रहा है। इसको मैं अगर लार्ज में करता हूँ तो आपको अच्छी तरह से दिखेगा लार्ज थंबनेल पे। ये ब्रश आपका यहाँ पे लोड हो चुका है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ ब्रश की साइज को और यहाँ से पेंट करता हूँ, ब्रश चलाता हूँ मैं। ये देखिए अभी इसकी स्पेसिंग कम है इसलिए ये बिल्कुल अच्छा नहीं दिख रहा है आपको। इसकी स्पेसिंग मैं बढ़ा के दिखाता हूँ आपको तो अच्छी तरह समझ में आएगा। जैसे इसकी स्पेसिंग मैं कर देता हूँ वन फोर्टी सिक्स। अब आप देखेंगे तो ये ब्रश, ये वॉलीबॉल आपका दूर दूर हो गया और अच्छा लग रहा है। इसकी कलर को मैं फ्लो को यहाँ पे बढ़ा देता हूँ। ये देखिए अब आपका अच्छा लग रहा है। इसमें आप कलर यहाँ पे कलर चेंज करके इसको मैं ब्लू करता हूँ। ये देखिए अब आपका अच्छा लग रहा है। इसी टाइप से आप कोई भी ब्रश यूज कर सकते हैं और इंटरनेट पे डाउनलोड करके आप उसको अपलोड भी कर सकते हैं। इस टूल से रिलेटेड आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, लेकिन अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। छोटी सी अगर डाउट होगी तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe this channel. Thank you, good day.